चलो उस रात की बात बताते हैं, क्या हुआ था उस रात को ये समझाते हैं। वैसे तो ये किस्सा बहुत दर्दनाक है, चलो फिर भी कोशिश करके बताते हैं। घर वालों ने कहा कि शादी कर लो, लड़की बहुत ही भोली है, संस्कारी है, पढ़ी लिखी है, सीरत से बहुत हमजोली है। सोचा हमने कि हम भी जिएंगे, शादी के बाद खुशहाल रहेंगे। ना मालूम था कि ऐसा होगा, जीना तो दूर, हुआ जो उस रात वो किससे कहेंगे। सबने कहा और हमने माना, रजामंदी हमने भी भर दी, चट मंगनी और पट ब्याह, घर वालों ने सभी तैयारियां कर दी। वरमाला हुए, फेरे हुए, चप्पा चप्पा रोशन था, बच्चा बच्चा नाच रहा था और जश्न का आलम था। थक हार के चूर हुए, सबने अपना बिस्तर खोजा, जिसको जहां जगह मिली वहीं पर उसने कूल्हा टेका। सुबह हुई और होश संभाले, देखा कौन कहां पर है, जाने की तैयारी कर ली जैसे भी हालातों में है। मेहमान सभी अपने घरों को गए, हमने भी सामान लपेटा, जो जैसा था अस्त व्यस्त वैसा ही खुद को समेटा। हम भी अपने घर को पहुंचे, साथ में हमारी दुल्हन थी। मन भाव विभोर हो रहा था, दिल में भी एक हलचल थी। हम भी देख रहे थे समय को, काटे नहीं कटता था। ना जाने कैसे वो लम्हा कई सौ बरस का था। सांझ हुई और सबने बोला, जाओ जी लो अपना जीवन। बस यही सोचकर हम भी चल दिए, लेकर अपना बांका यौवन। भीतर गए और हमने देखा सब कुछ साफ सुसज्जित था। दुल्हन का मन भी तो लगता जैसे ही प्रफुल्लित था। पास पहुंचे और थामा हाथ, जैसे सिरहन दौड़ गई। एक पल में लगा कुछ ऐसे जैसे हिरनी सौंध गई। हमने बोला कि बहुत सुंदर हो, कैसे हुस्न संभालती हो। उसने बोला अब आदत सी है, जब से अंतर्ज्ञान समझ गया। दिमाग सकपकाया और ये सोचा शायद हमने कुछ गलत सुना। लड़कियां तो गई कहती हैं, हमने शायद गया सुना। जब पता चला कि दुल्हन के फेर में हम ले आए दूल्हे राजा, ना मालूम था कि जल्दीबाजी में बज गया अपना बैंड बाजा। हम सोच रहे थे खेल नया है, खेलने में मज़ा आएगा। खेल ज़रूर नया था, लेकिन क्या पता था डांडिया खेला जाएगा।